Hello and good morning everyone. आज के लेक्चर में हम quantum mechanics को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो ladder Operator के ऊपर होगा। और इस टॉपिक के ऊपर हमने जब जो linear harmonic oscillator operator method से सोल्व किया था तो काफ़ी कुछ ladder Operator के बारे में हमने वहाँ पे पढ़ लिया था। वहाँ पे हमने राइजिंग ऑपरेटर के बारे में पढ़ लिया था, लोअरिंग ऑपरेटर के बारे में पढ़ लिया था। आज के इस लेक्चर में हम ladder Operator के जो कम्यूटेशन रिलेशन होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो ladder Operator होता है ये दो टाइप के होते हैं, एक एल प्लस और एक माइनस। एक राइजिंग ऑपरेटर होता है और एक लोअरिंग ऑपरेटर होता है। एल प्लस की जो वैल्यू होती है वो होती है L X plus iota L Y, और जो एल माइनस की जो वैल्यू होती है L X minus iota L Y. ठीक है, अब कौन कौन से कम्यूटेशन रिलेशन हम यहाँ पे पढ़ेंगे। एक तो एल जेड का एल प्लस के साथ पढ़ेंगे, दूसरा एल प्लस का एल माइनस के साथ, और जो थर्ड है एल जेड का एल माइनस के साथ। ये तीन कम्यूटेशन रिलेशन हम यहाँ पे पढ़ेंगे और ये काफ़ी टाइम एग्जाम में दो या तीन मार्क्स के अंदर एक एक पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाले से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वाले को हम यहाँ पे लेके चलते हैं। क्या है, एल जेड का हमें किसके साथ निकालना है, एल प्लस के साथ कम्यूटेशन रिलेशन निकालना है। तो एल प्लस की वैल्यू है अपने पास, ये वाली वैल्यू हम उठा के यहाँ पे रख देंगे तो ये आ जाएगा L Z L X plus iota L Y bracket close. अब इस एल जेड को एक बार एल एक्स के साथ अलग से लिख लेंगे और एक बार एल जेड को एल वाई के साथ अलग से लिख लेंगे, तो ये आ जाएगा एल जेड एल एक्स अलग से लिख लिया, प्लस आयटा को हम बाहर निकाल लेंगे, आयटा बाहर निकाल लिया, एल जेड को एल वाई के साथ अलग से लिख लिया, यहाँ पे जेड भी आएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम इसके वैल्यू रखेंगे। इसकी वैल्यू क्या होगी, आ, जैसे ये हमारे पास एक्स वाई और जेड है, यहाँ पे हमारे पास अगर ये साइक्लिक है, साइक्लिक मतलब जेड के बाद एक्स से वाई, वाई से जेड और जेड से एक्स, तो अब यहाँ पे जेड से एक्स है तो इसकी जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, आयटा एच कट, इसमें जेड आ गया एक्स आ गया तो क्या आ जाएगा, एल वाई आ जाएगा, प्लस का sign as it is, iota यहाँ पे एज it is रखेंगे। अब यहाँ पे क्या है, एल जेड एल वाई, अब पहले जेड है और फिर वाई है, मतलब जो नॉन साइक्लिक कोऑर्डिनेट है, non cyclic in the sense anti clockwise, मतलब पहले जेड है फिर वाई आ रहा है, तो यहाँ पे इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो आ जाएगी minus iota H cut, Z भी है वाई भी है तो यहाँ पे आ जाएगा एल एक्स। अगर क्लॉकवाइज है एक्स वाई जेड फिर एक्स है तो हम प्लस लेके चलेंगे, अगर एंटी क्लॉकवाइज है तो फिर हम माइनस लेके चलेंगे। ठीक है, अब इसको आगे सोल्व करें तो ये क्या हो जाएगा, iota H cut L Y प्लस और ये आयटा इंटू आयटा क्या हो जाएगा, आयटा स्क्वेयर, और ये जो साइन है वो माइनस का है तो ये क्या हो जाएगा, आयटा स्क्वेयर माइनस वन होता है, और माइनस पहले से ही है तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा H cut L X. H cut इन दोनों टर्म में से कॉमन निकाल लेते हैं, इसमें से एच कट अगर हम बाहर निकाल लें तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा L X plus iota L Y, और ये वाली जो वैल्यू है L X plus iota L Y किसकी है, L X plus iota L Y, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एल प्लस लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा एच कट एल प्लस, ये इसका रिजल्ट आ गया। उसके बाद बात करते हैं सेकंड कम्यूटेशन रिलेशन की, एल प्लस का एल माइनस के साथ निकालना है तो हमारे पास एल प्लस की वैल्यू भी है और एल माइनस की वैल्यू भी है, तो यहाँ पे लिखा है एल प्लस और ये एल माइनस, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो एल माइनस है इसकी वैल्यू रखेंगे, एल माइनस की वैल्यू क्या है, एल प्लस को तो एज it is रखा, और एल माइनस की वैल्यू रखेंगे तो L X minus iota L Y, bracket close. अब ये जो एल प्लस है इसको एक बार एक्स के साथ अलग से लिखूंगा और एक बार एल वाई के साथ अलग से लिखूंगा, तो नेक्स्ट स्टेप में यही, आ, L plus, आ, L X plus, आ, sorry minus, minus का साइन है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस, और आयटा हमने बाहर रखा, आ, एल प्लस और एल वाई, ठीक है। अब एल प्लस की वैल्यू भी है अपने पास, एल प्लस की वैल्यू ये रही है यहाँ पे, L plus L X plus iota L Y, तो अब एल की, आ, जो एल प्लस है इसकी वैल्यू रख देते हैं, तो ये आ जाएगा L X plus iota L Y और साथ में एल एक्स माइनस आयटा यहाँ पे as it is bracket L plus की वैल्यू फिर से रख देंगे ये वाली value L X plus iota L Y और साथ में ये एल वाई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो एल एक्स है वो एक बार एल एक्स के साथ अलग से लिखेंगे और एल वाई के साथ अलग से लिखेंगे, तो ये आ जाएगा L X L X plus iota बाहर रखा एल वाई और एल एक्स, ठीक है, माइनस आयटा फिर से ये आयटा एज it is. अब यहाँ पे ये जो एल वाई है वो एक बार एल एक्स के साथ लिखेंगे और जो एल वाई है एक बार वो एल वाई के साथ लिखेंगे, तो ये आ जाएगा L X L Y bracket close plus iota बाहर रखा एल वाई और एल वाई अलग से लिख लिया।
उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में अगर एल एक्स एल एक्स के साथ कम्यूट करेगा, कम्यूट करेगा ये हमें जीरो दे देगा और एल वाई एल वाई के साथ ये भी हमें जीरो दे देगा। अब दो टर्म रहती हैं कि ये वाली टर्म और दूसरी ये वाली टर्म। अब इनकी वैल्यू रखेंगे, आयटा तो हमने यहाँ पे एज it is रखा, अब वाई और फिर एक्स, हमने क्या लिखा था एक्स वाई जेड, ठीक है। अगर क्लॉकवाइज है तो पॉजिटिव लेंगे, एंटी क्लॉकवाइज है तो नेगेटिव लेंगे। तो यहाँ पे पहले वाई आ रहा है फिर एक्स आ रहा है, पहले वाई और फिर एक्स, मतलब एंटी क्लॉकवाइज है। एंटी क्लॉकवाइज है तो हम यहाँ पे लेंगे minus iota H cut L Z, मतलब वाई भी आ चुका है यहाँ पे, एक्स भी आ चुका है, जो थर्ड बचता अब वो आएगा, ठीक है, माइनस एज it is. और उसके बाद एल एक्स एल वाई, इसका जो एल एक्स और एल वाई, एक्स पहले आ रहा है और वाई बाद में आ रहा है, तो ये साइक्लिक है आ, या फिर क्लॉकवाइज है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे आयटा यहाँ पे as it is, iota H cut और ये आ जाएगा एल जेड। अब इसको अगर आगे सोल्व करें तो ये iota into iota, iota square, iota square की वैल्यू क्या होती है, माइनस माइनस पहले से है तो ये टर्म क्या हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी, एच कट एल जेड। और यहाँ पे iota into iota, iota square minus पहले से आयटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो ये आ जाएगा plus H cut L Z आ जाएगा। अब अगर इन दोनों को ऐड कर दें, ऐड करने के बाद क्या आ जाएगा, two H cut L Z. तो ये हमने जो सेकंड कम्यूटेशन रिलेशन था एल प्लस और एल माइनस का, उसका रिजल्ट भी निकाल लिया। उसका रिजल्ट क्या है, two H cut L Z. उसके बाद जो थर्ड रहता है एल जेड का किसके साथ, एल माइनस के साथ, तो ये कम्यूटेशन रिलेशन भी निकाल लेते हैं हम, ये थर्ड वाला और इस एल जेड का किसके साथ, एल माइनस के साथ। तो एल माइनस की वैल्यू है अपने पास, एल जेड को as it is, L Z को एज it is लिखा और इसकी L X minus iota L Y, फिर से वही जेड को एक बार एक्स के साथ लिखेंगे और जेड को एक बार एल वाई के साथ लिखेंगे, ये आ जाएगा एल जेड एल एक्स, आगे साइन माइनस का है तो माइनस आयटा बाहर लिख लेंगे और ये आ जाएगा एल जेड एल वाई, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ पे जो एल जेड और एल एक्स, फिर से वही एक्स वाई जेड, तो पहले जेड आ रहा है फिर एक्स आ रहा है, जेड और फिर एक्स, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी iota H cut L Y minus iota यहाँ पे एज it is, और यहाँ पे पहले जेड आ रहा है फिर वाई आ रहा है, तो जेड से वाई जाएंगे तो ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है तो यहाँ पे माइनस का आ जाएगा, minus iota H cut L X. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ये वाली टर्म एज it is रखते हैं, iota H cut L Y. अब iota into iota, iota square, iota square की वैल्यू माइनस वन, तो ये आ जाएगा माइनस और एच कट एल एक्स। अब यहाँ से अगर मैं एच कट कॉमन निकाल लूँ, एच कट अगर हम यहाँ से कॉमन निकालेंगे तो आ जाएगा H cut, minus H cut common निकाल लेते हैं तो ये आ जाएगा L X minus iota L Y, और L X minus iota L Y की आ, किसकी वैल्यू होती है, एल माइनस की, तो यहाँ पे लिख देंगे minus H cut L minus. तो ये हमने थर्ड कॉम्यूटेशन रिलेशन का भी यहाँ पे रिजल्ट निकाल लिया। उसके बाद एक छोटा सा कॉम्यूटेशन रिलेशन और रहता है, काफ़ी टाइम एक नंबर में एग्जाम में पूछ लिया जाता है। एल स्क्वेयर का एल प्लस के साथ कॉम्यूटेशन रिलेशन निकालना पड़ जाए तो कैसे निकालेंगे, एल स्क्वेयर को तो यहाँ पे एज it is रखेंगे, एल प्लस की वैल्यू रखेंगे L X plus iota L Y. अब एक बार एल स्क्वेयर को एल एक्स के साथ लिख लेंगे और एक बार आयटा बाहर एल स्क्वेयर को एल वाई के साथ, एल वाई के साथ। अब ये हमें ये भी इसकी वैल्यू भी जीरो हो जाएगी और इसकी वैल्यू भी जीरो हो जाएगी, तो ये इसके साथ कम्यूट करेगा और ये हमें कितना दे देगा, जीरो दे देगा। तो ये Ladder Operator के कुछ कम्यूटेशन रिलेशन थे। I hope आपको ये समझ आए हो। Thank you.